राम राम जी, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो के बाद के संघर्ष और आतंक के बाद जम्मू कश्मीर के लोगों ने एक बार फिर सिद्ध कर दिया कि लोकतंत्र ही भविष्य का रास्ता है। भारत की ताकत उसके लोकतांत्रिक सिद्धांतों में है और इस चुनाव ने दिखा दिया कि कठिन से कठिन क्षेत्रों में भी लोकतंत्र की शक्ति ने आतंक और हिंसा पर विजय प्राप्त की है। तो दोस्तों, कश्मीर में चुनाव हुए, 370 हटा और अलगाववादी लोग हार गए। ये बहुत बड़ी विजय है भारत देश के लिए। आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइए। लाइन में लग लग कर वोट डाले, कह कुछ रहे थे, किया कुछ। कश्मीर के लोगों ने मुझे लग रहा है काफी कुछ अच्छा किया है, उनको भी कुछ अच्छे की उम्मीद है इस समय। छह तीन सौ सत्तर हटने के बाद ये पहला विधानसभा चुनाव था जिसमें जनता ने खुलकर हिस्सा लिया। 65% से ज्यादा लोगों ने मतदान करके ये स्पष्ट किया कि जम्मू कश्मीर के लोग अब विकास और शांति चाहते हैं, न कि हिंसा और आतंकवाद। कुछ लोग हैं बदतमीज लोग, कुछ हैं अलगाववादी लोग जो कुछ और चाहते हैं, बट ज्यादातर लोग शांति और डेवलपमेंट ही चाहते हैं कश्मीर में। ये साबित हुआ है इस चुनाव से जम्मू कश्मीर में। बीजेपी के नेताओं ने इस चुनाव को जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र की जीत और पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद की हार बताया है, जो कि बिल्कुल सही बात है, क्योंकि पाकिस्तान और अलगाववादी और कुछ ऐसी शक्तियां जो भारत की दुश्मन हैं, वो कुछ ना कुछ रायता फैलाने की कोशिश हमारे देश में करते रहते हैं। बीजेपी का कहना है कि लोगों ने अब बंदूक की जगह वैलेट को चुना है, वोट की पावर को चुना है। ये चुनावी सफलता विकास के उस वादे को पूरा करने की दिशा में एक कदम है जिसे पार्टी ने 2019 में 370 के हटने के बाद से जोर दिया है। बात करते हैं हरियाणा की। दूसरी ओर हरियाणा में बीजेपी ने फिर से अपनी पकड़ मजबूत कर ली है। मैं खुद ये कह चुका था कि इस बार हरियाणा में कांग्रेस जीतेगी। हजारों हजारों लाखों लोग यही कह रहे थे कि इस बार हरियाणा में बीजेपी जीतेगी, परंतु बाजी पलट गई है। कांग्रेस नहीं जीत रही है, बीजेपी जीत रही है। लोग ये कह रहे थे कि कांग्रेस जीतेगी, बीजेपी हारेगी, परंतु बाजी पलट गई है, बीजेपी जीत रही है। विपक्ष की तमाम कोशिशों के बावजूद जनता ने बीजेपी के नेतृत्व पर भरोसा जताया है। ऐसा लग रहा है कि भारत में हिंदू सनातनी भारतीय लोग ज्यादा जाग रहे हैं। की जो स्पीड है वो कम है, बट हिंदू सनातनी भारतीय जाग रहा है और भारत की जो गरिमा है, भारत का जो मान है, सम्मान है सनातन का, उसको बनाने में अब एक एक नागरिक अपनी जाति धर्म छोड़कर आगे बढ़ रहा है। किसानों, युवाओं और महिलाओं ने पार्टी के विकास मॉडल को अपना समर्थन दिया है। जी हाँ, बीजेपी विकास मॉडल पर काम कर रही है। हरियाणा की जीत बीजेपी के लिए एक बड़ी सफलता है, क्योंकि ये दिखाता है कि जनता ने पिछले कई वर्षों के कार्यों को स्वीकार किया है और पार्टी पर विश्वास जताया है। विपक्ष ने आरोप लगाए, लेकिन बीजेपी ने अपने वादों को निभाने पर ध्यान केंद्रित किया। मैंने देखा है कि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो कि ज्यादा ड्रामेबाजी में यकीन नहीं करती है। राहुल गांधी अक्सर ड्रामा करते हुए पाए जाते हैं, उल्टे सीधे कमेंट करते हैं, उल्टी सीधी बातें करते हैं। बीजेपी की तरफ से ऐसे उल्टे सीधे कमेंट ना आते हैं। खास बात यह भी देखी गई है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भाई बीजेपी वालों तुम इनको काउंटर क्यों नहीं करते हो, तो उल जलूल बातों को बीजेपी काउंटर भी नहीं करती। आज ये लग रहा है कि शायद ये बीजेपी की सही रणनीति है। और नूपुर शर्मा जैसे केस में जब हम कहते हैं कि बीजेपी इनका, इनको बचाती क्यों नहीं है, तो शायद वहां पर भी कोई बीजेपी का लॉन्ग टर्म का आ, कोई डिसीजन रहता है। हमको लगता है कि बीजेपी अपने कार्यकर्ताओं को नहीं बचाती है, परंतु लॉन्ग टर्म में भी की कोई नीति रहती है, तो हमें उसके ऊपर विश्वास कर लेना चाहिए। ये दोनों चुनाव, हरियाणा के और जम्मू कश्मीर के चुनाव, लोकतंत्र की मजबूती को दर्शाते हैं। जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र की जीत ने यह साबित कर दिया कि भारत आतंकवाद को हराने में सक्षम है। हरियाणा में बीजेपी की सफलता ने यह सुनिश्चित किया कि ये विकास ही सबसे बड़ा मुद्दा है, देश का भविष्य है, लोकतंत्र, विकास और शांति। के माध्यम से ये भी निवेदन करना चाहूंगा भारत सरकार से, शिक्षा पर थोड़ा सा ज्यादा जोर दें, शिक्षा पर थोड़ा सा ज्यादा जोर दें, जो कि पिछले दस साल में कहीं ना कहीं मुझे लगा है कि शायद उतना जोर नहीं है। शिक्षा पर थोड़ा सा ज्यादा जोर दें, क्योंकि शिक्षा ही बंदे को मजबूत बनाती है, किसी काबिल बनाती है। आपका क्या विचार है इन चुनाव परिणामों पर? लोकतंत्र और विकास की ये दिशा सही है? कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियां हैं और हमसे जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत।